नमस्कार and welcome you all to StudyIQ। मैं हूं Prashant Dhawan. Now India की जो दो फ्रेंडली कंट्रीज हैं, Russia और Israel, आप अगर india में किसी से पूछ लीजिए कि india का सबसे इंपॉर्टेंट मित्र मुल्क इंटरनेशनली कौन है, तो मेरे ख्याल से ज़्यादातर लोग वोट करेंगे या तो Russia को या तो Israel को। मैं मासिस की बात कर रहा हूं ओवरऑल। और इंटरेस्टिंग बात देखिए, ये दोनों देश ही एक दूसरे के अगेंस्ट यूनाइटेड नेशंस में, इंटरनेशनल फोरम्स में बहुत सारी स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। और अब Russia ने तो ये भी कह दिया है कि Israel पर Sanctions लगाने की आवश्यकता है। यहाँ पे आप देख पाओगे Russia calls on the United Nations to impose sanctions on Israel. और Sanctions के पहले Russia के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं टू द यूएन, इन्होंने Israel की डिसरिस्पेक्ट भी करी है। ये जो एक छोटी सी वीडियो है ये मैं आपको दिखाना चाहता हूं। अब यहाँ पे आप देख पाओगे यूनाइटेड नेशंस की एक मीटिंग चल रही है, जो Israel के रिप्रेजेंटेटिव हैं टू द यूएन ये भी मौजूद हैं। ये अपनी तरफ से सफाई देंगे कि Israel जो भी कर रहा है गाजा में और जगह, उसके पीछे रीजन क्या है। नाउ अब आप एक बात नोट करना, जैसे ही Israel की बोलने की बारी आएगी ना, उससे पहले ही जो Russia के एम्बेसडर हैं टू द यूएन, ये खड़े होकर चलना स्टार्ट कर देंगे। ये डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में मैं आपको बता रहा हूं, बहुत ही बड़ा साइन होता है डिसरिस्पेक्ट का कि हम आपके कंट्री की आवाज़ को इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देते कि आप जो बोल रहे हो वो हम सुनेंगे भी। अब ये जो फुटेज है यहाँ पर देखो,
The permanent observer of the Observer State of Palestine, the permanent
ये आप नोट कर रहे हैं, ये Russia के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं ये खड़े हो गए हैं Israel के बोलने से पहले।
observer of the Observer State of Palestine for his statement. I now give the floor to the representative of Israel.
Thank you, Madam President. Madam.
Now Israel ने ऑब्वियसली अपनी जो स्टेटमेंट है वो यहाँ पर कंप्लीट करी। पहली बात तो Russia ने डायरेक्ट ये डिसरिस्पेक्ट दिखाई Israel को। उसके अलावा अलग से एक वीडियो है, वहां पर Russia के एम्बेसडर ओपनली कह रहे हैं कि सिंस Israel ने यूएन का एक रेजोल्यूशन तोड़ा है तो उसके रिस्पॉन्स में ना सिर्फ Russia को, ये कह रहे हैं पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी को Sanctions लगाने चाहिए Israel पर। अब यहाँ पे आप पूछोगे मगर ये कौन सा रेजोल्यूशन है जो Israel ने तोड़ दिया जिसको लेकर Russia का भी गुस्सा है? देखिए, रमज़ान का जो महीना चल रहा था ना, उस टाइम के लिए यूएन ने एक रेजोल्यूशन पास किया था कि Israel सीज फायर मेंटेन करेगा, Israel एटलीस्ट रमज़ान के महीने में तो गाजा पे अटैक नहीं करेगा। Israel ने इस रेजोल्यूशन की धज्जियां उड़ा दी, जम के अटैक किया गाजा पे। तो अब उसके रिस्पॉन्स में ये Russia यहाँ पर कह रहा है कि since UN Security Council resolution number 2728 को वायलेट किया गया है तो Israel पे Sanctions लगाओ ना। आप अगर एक बहुत ही न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से सोचकर देखें ना, Russia गलत नहीं कह रहा। आपको कहीं ना कहीं यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में जो डिसिप्लिन है उसको फॉलो करना होगा, नहीं तो अगर कोई कंट्री यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन को फॉलो ही नहीं करेगा, उसको बिल्कुल इग्नोर कर देगा, तो फिर यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का मतलब क्या है? ये पावरलेस ग्रुप है, यहाँ पे हम लोग परमानेंट सीट के लिए क्यों भागे फिर? मगर जो एक्चुअल जियोपॉलिटिकल रीजन है Russia के गुस्से का, ये एक्चुअली रमज़ान के महीने में जो Israel ने किया है सिर्फ वो नहीं है। मेन देखो, Russia बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड है Israel के एक्शंस को लेकर अगेंस्ट ईरान। अब यहाँ पे आप एक सवाल पूछ सकते हैं, एक बात बताइए सर, ये एक बहुत ज़्यादा नेचुरल बात नहीं है कि अगर Israel ईरान को अटैक करता है, यूएस इन्वॉल्व हो जाता है, तो Russia को एक्चुअली इससे एडवांटेज मिलता है। Russia यूक्रेन पर अपना आक्रमण और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकता है। मगर इस पर्टिकुलर केस में ऐसा नहीं हुआ। यूएसए ने अपनी पॉलिसी क्लियर कट दुनिया के सामने रखी, Israel को भी बता दी कि ईरान से हम युद्ध नहीं चाहते। यहाँ पर मैं कहूँगा देखो, यूएसए के पॉलिसी मेकर्स ने एक स्मार्ट मूव दिखाया। अगर वो इमोशनल होकर कह देते Israel को कि आप आक्रमण करो तेहरान पे, हम आपके पीछे खड़े हैं, तो एक बार को यूएस उलझ जाता। ये ऑब्वियसली Russia के लिए बहुत ज़्यादा फेवरेबल होता अगर ईरान यूएसए को उलझा देता एक बड़ी वॉर में। बट सिंस यूएसए ने कैटेगोरिकली कह दिया कि हम ईरान के साथ वॉर में नहीं उलझेंगे, तो उससे इन दी एंड हो क्या रहा था कि Israel सिर्फ Russia के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मित्र मुल्क कंट्री ईरान, इसको उलझा रहा था। ईरान एक ऐसा कंट्री जो लगातार ड्रोन सप्लाई कर रहा है Russia को, मिसाइल सप्लाई कर रहा है। आप खुद ही सोच सकते हैं Israel की वजह से ईरान को अपने सारे वेपन्स अपने पास ही रखने पड़ेंगे अब, क्योंकि इनको पता नहीं है कि कब Israel कोई बड़ा अटैक कर दे, कब जो इनके सारे ड्रोन्स हैं, ये जो मिसाइल्स हैं, इनकी आवश्यकता पड़ जाए इनको। तो ये सब Russia के लिए फ्रस्ट्रेटिंग है। जो वेपन्स इनको ईरान से पहले आराम से आ रहे थे, अब Israel के इशू की वजह से ईरान Russia को नहीं भेजेगा। और साथ ही साथ ऐसा नहीं है कि यूएसए को भी उलझाया जा रहा है, यूएसए अभी भी यूक्रेन पर ही फोकस कर रहा है। तो इसलिए देखिए Russia बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड था और Russia नहीं चाहता था कि एक वॉर स्टार्ट हो जाए बिटवीन Israel एंड ईरान, क्योंकि इससे लॉन्ग टर्म में Russia को ही नुकसान होगा। और जो मैंने आपको बात बताई है इसके बारे में आपको कई आर्टिकल्स मिल जाएंगे सीएनएन में, बीबीसी में, इवन मैं देख रहा था जापानीज मीडिया में, इंडियन मीडिया में भी कई जियोपॉलिटिकल थिंकर्स ने इस पर लिखा है कि ईरान और Israel की जो कॉन्फ्लिक्ट है ये बैड न्यूज़ है फॉर Russia. मॉस्को डिपेंडेंट है तेहरान पर फॉर ड्रोन्स। तो देखो आने वाले समय में होने क्या वाला है कि अगर Israel उलझा के रखता है ईरान को एक वॉर में, आई मीन उलझाना भी क्या, जो Israel ने करना था वो कर दिया। मैं नहीं मानता कि आने वाले छः महीने तक ईरान अपने अलर्ट लेवल को कम करने वाला है। ये इनके यहाँ कंप्लीट अलर्टनेस रहेगी। अभी रिसेंटली हमने देखा इस्फहान में भी ब्लास्ट हुए हैं, तो ईरान बिल्कुल अपने ड्रोन्स, अपने मिसाइल्स को अपने पास रखेगा। Russia को ये कुछ नहीं भेजने वाले। Russia को ये सिंपली ये कह देंगे कि तुम तो सिर्फ यूक्रेन से जूझ रहे हो, हमारे पीछे Israel पड़ा है, यूएसए भी हो सकता है कि कल को अटैक कर दे, तो हमें तो अपने ड्रोन चाहिए, अपने मिसाइल चाहिए, we can not help you. Even though Israel चाहे कुछ ना करे, मगर जो डर आज के समय बैठ गया होगा Israel की लीडरशिप में, उसकी वजह से ये weapons in the future most probably export नहीं करेंगे। और इसके रिजल्ट में आप क्या देखोगे, Russia United Nation Security Council में Israel के अगेंस्ट स्टेटमेंट देना स्टार्ट कर देगा। और मैं आपको बता दूं, फ्यूचर में बहुत सारे रेजोल्यूशंस पॉसिबल है कि Russia चाइना दोनों टेबल करे Israel के अगेंस्ट। india मैं इमेजिन कर पा रहा हूं उस पर्टिकुलर केस में सिर्फ एब्सटेन एंड चिली करेगा। लग, लगता नहीं है कि हम इधर Russia या Israel का Support ओपनली कर पाएंगे एक दूसरे के अगेंस्ट। india यहाँ पे एब्सटेन ही करेगा और हमारी कोशिश यही होगी कि अपने रिलेशंस हम बैलेंस करके चले बिटवीन Russia एंड Israel, क्योंकि मैं आपको बता दूं दोनों कंट्रीज के बीच में जो रिलेशंस हैं ये बुरी तरीके से खराब होने वाले हैं इन द नियर फ्यूचर। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा कि लॉन्ग टर्म में आज से कई सालों बाद आप किस कंट्री को एक ज़्यादा वैल्यूएबल पार्टनर मानते हैं india का, Russia या फिर Israel? लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। सिंस लाखों लोग वीडियो देखते हैं, मैं जेन्युइनली जानना चाहूंगा आपका ओपिनियन। शेयर करिएगा इसके बारे में अपने थॉट्स। और फाइनली आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा कि हाल ही में वो कौन सा देश है जिसे जी सेवन कंट्रीज ने ओपनली क्रिटिसाइज किया है, उसकी आलोचना करी है, क्योंकि ये देश खुलकर Russia की डिफेंस इंडस्ट्री की मदद कर रहा है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शंस, सीरिया, चाइना, वियतनाम या सर्बिया। इस पर बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए हैं, आंसर करिए इसका कमेंट सेक्शन में। जो लोग सही आंसर देंगे उसकी कमेंट को मैं हार्ट दे दूंगा ताकि बाकी लोग समझ पाएं कि सही उत्तर क्या है। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि studyiq के यूपीएससी कोर्स में एक स्पेशल ऑफर चल रहा है, जिसमें अगर आप ये कोर्स परचेज करते हैं तो आपको studyiq की तरफ से फिजिकल बुक्स भी डिलीवर की जाएंगी एट योर एड्रेस। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे पिन कमेंट में आपको ये लिंक मिलेगा, इस लिंक पर करो यहाँ पर क्लिक और आपके सामने फिर खुल जाएगा ये पेज। नाउ यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं studyiq का फ्लैगशिप यूपीएससी कोर्स। इस कोर्स के अंडर प्रीलिम्स से लेकर इंटरव्यू तक आपकी हेल्प करेगा studyiq। आपका प्रीलिम्स क्लियर हो जाता है तो मेंस के लिए आपको दिल्ली में इनवाइट किया जाएगा बाय studyiq। आप दिल्ली में रहोगे, आपका खर्चा studyiq उठाएगा, आपको वन टू वन मेंटरशिप दी जाएगी, everything will be taken care of. और अब तो देखिए बुक्स आपको दी जाती हैं बाय studyiq, जिनकी अपने आप में कॉस्ट सिक्स थाउजेंड रुपीज़ है। और जो यहाँ पर प्राइस लिखा है ना इस कोर्स का, ये कभी भी पे मत कर देना। सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करिए PD10 और आपको मिलेगा एक मैसिव सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का discount, the maximum discount you can get. और थर्टी थाउजेंड रुपीज़ में आपको तीस महीने का ये कोर्स मिलता है। बेसिकली आप हर महीने का एक हज़ार रुपये पे कर रहे होंगे for your UPSC preparation. So use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ यह है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as I always say, may the gods watch over you.